हेलो स्टूडेंट्स, मैं बी आर चौधरी, स्वागत है guruneeti के एक नए एपिसोड में, जिसमें अपना टॉपिक है gaseous state.
मैं विकास कुमावत। Gaseous state,
ठीक है, देखते हैं पहला क्वेश्चन देखते हैं। Boyle's law is expressed as following. Boyle's law को ऐसे एक्सप्रेस किया है, P is equal to ये K one into one by V. ठीक है, P क्या है यहाँ पर, V क्या है और K1 क्या है यहाँ पर, तो K1 क्या है,
प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, यानी कि समानुपाती स्थिरांक।
स्थिरांक है। Which of the following option is true about constant K1?
ठीक है, ठीक है,
K1 के रिगार्डिंग कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है।
हम्म हम्म,
तो according to gas equation PV किसके इक्वल होता है, पीवी इक्वल होता है एनआरटी के।
एनआरटी के इक्वल होता है। ठीक है,
तो यहां से P किसके इक्वल आ जाएगा, P equal आ जाएगा यहां से,
P is equal to अपने पास हो जाएगा N R T by V।
बिल्कुल। अब इसको एनआरटी को रिप्लेस कर दो, यहां पर जो कांस्टेंट है ये, इसका मतलब K1 equal होगा
ठीक है, तो यानी के वन की वैल्यू आ जाएगी एन आर टी के इक्वल।
ठीक इक्वल। इसका मतलब K1 किस पर डिपेंड करेगा, आर तो गैस कांस्टेंट है,
बिल्कुल
एन नंबर ऑफ मोल्स है, यानी अमाउंट पर डिपेंड करेगा कि के, K1 की वैल्यू, और किस पर डिपेंड करेगी,
बिल्कुल, टेम्परेचर इन केल्विन पर डिपेंड करेगा।
टेम्परेचर पर डिपेंड करेगी।
ठीक है, हम्म हम्म,
और जो K1 है ना उसकी यूनिट जो है ये भी डिपेंड करेगी आर की वैल्यू के अकॉर्डिंग।
बिल्कुल ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल,
एनआरटी किसके इक्वल है, पीवी के। तो P को अगर आप एटीएम में लेते हो और V को लीटर में लेते हो, उस कंडीशन में R को 0.0821 लेना होगा,
हाँ हम लीटर एटमॉस्फेयर वाली आर की यूनिट काम में लेते हैं 0.0821।
हाँ 21। और अगर P को पास्कल में और V को मीटर क्यूब में लेंगे, उस केस में R जो है 8.314 लेंगे।
तो एमकेएस सिस्टम में बिल्कुल,
तो देखते हैं अब कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है इनमें से।
हम्म हम्म,
तो फर्स्ट है कि value of K one does not depend upon temperature of the gas, ये इनकरेक्ट है ना
ठीक है, ये तो गलत हो गया क्योंकि साफ दिख रहा है टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। ठीक है
करेगा, ठीक है, ये इनकरेक्ट है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना।
ठीक है
Value of K one depends upon the amount of gas, ये करेक्ट हो गया, डिपेंड करता है बिल्कुल।
ठीक है, गैस के अमाउंट पर डिपेंड कर रहा है, दिख रहा है हमें, साफ साफ दिख रहा है।
K1 का मान गैस की मात्रा पर निर्भर कर रहा है तो अमाउंट पर डिपेंड कर रहा है।
ठीक है,
नेक्स्ट थर्ड देखते हैं, value of K one is independent of the unit of P and V, ये इनकरेक्ट हो गया अगेन,
गलत हो गया क्योंकि P और V पर डिपेंड कर रहा है।
इसकी यूनिट पर डिपेंड करेगा, इसका value of K one is independent का है, value of K one is dependent of the unit of P and V, ठीक है, तो आपको करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना था, इसका मतलब Second is correct, ठीक है।
hmm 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 hmm, ठीक है ठीक है, second is correct. ठीक है सर, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट देखते हैं सेकंड, सेकंड है a balloon is filled with hydrogen at room temperature, it will burst if pressure exceeds 0.2 bar.
ठीक है, Hmm,
If at 1 bar pressure the gas occupied 2.27 litre volume, up to what volume can the balloon be expanded?
ठीक है,
यानी ब्रस्ट कब हो जाएगा ये बताना है, किस प्रेशर पर बैलून ब्रस्ट हो जाएगा।
यानी कि हम्म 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 हम्म,
तो मैक्सिमम कैपेसिटी आपको दे रखी है इससे ज्यादा अगर प्रेशर हो जाए, इसका मतलब हाँ, a pressure exceeds point two bar, it means it, it will burst.
बस्ट हो जाएगा, फट जाएगा। हम्म ठीक है,
ठीक है, तो अपन क्या कर देते हैं, PV is equal to constant कर देते हैं, जो प्रीवियस क्वेश्चन में था पीवी।
बिल्कुल। टेम्परेचर को हम कांस्टेंट रख के P one V one equal to P two V two कर देते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, तो, आ, करेंगे
अच्छा, बिल्कुल करते हैं। तो P one V one is equal to P two V two, यानी कि इनिशियल प्रेशर हमारे पास कितना है, वन, ठीक है, और वॉल्यूम जो है वो आपको दे रखा है वन, अ, बार पर 2.27, तो 2.27 is equal to P two हमारे पास है पॉइंट टू और we to check करना है,
V two, हाँ पॉइंट टू, पॉइंट टू दे रखा है। उस condition में मैक्सिमम वॉल्यूम कितना उसमें रख सकते हैं, ये, ये है, तो ये V two is equal to यहां से आ जाएगा 11.35 लीटर।
ठीक है। हम्म, हम्म, बिल्कुल, इसको जब सॉल्व करेंगे तो 11.35,
If volume exceeds then, uh, 11.35 litre then it will burst, यानी ये गुब्बारा फट जाएगा अगर वॉल्यूम इससे ज्यादा अगर इसमें,
ठीक है। हम्म, 11.35 लीटर से ज्यादा होते ही गुब्बारा फट जाएगा, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, आपका option सेकेंड आ जाएगा।
तो और आंसर is second, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 3 है, an ideal gas of given mass is heated first in a small vessel.
हम्म, Hmm,
First जो है वो स्मॉल, हाँ, and then in large vessel.
कंटेनर छोटा है, पहले उसको छोटे कंटेनर में हीट किया,
Second case में कंटेनर का वॉल्यूम ज्यादा है।
अच्छा ज्यादा है,
A plot between P versus T are plotted for first and second.
ठीक है,
The correct PT curves in first and second conditions are.
ठीक है।
तो ये फर्स्ट और सेकंड कंडीशन में करेक्ट कर्व कौन सा है?
हम्म, हम्म,
तो फर्स्ट और सेकंड दे रखा है, पी और टी में ग्राफ है, तो पीवी इज इक्वल टू होता है एनआरटी।
हम्म, हम्म, एनआरटी, ठीक है,
आपको ग्राफ प्लॉट करना है पी और टी में, पी और टी में करना है, तो पी इक्वल आ जाएगा किसके, N R by V into T.
पीओटी, तो N R by V into T,
तो पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा पहली बात तो टी के, या पी इज इक्वल टू ये कह सकते हैं के टी है, जहां पर के की वैल्यू किस पर डिपेंड करेगी, एन आर बाई वी पर डिपेंड करेगी।
बिल्कुल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, एन आर बाई वी पर डिपेंड करेगी, ठीक है,
ठीक है, तो अपन देख सकते हैं स्लोप किसके इक्वल होगा। पहली बात तो ग्राफ कैसा आएगा, तो ग्राफ कैसा आएगा पी और टी में, लीनियर ग्राफ है, स्ट्रेट लाइन है।
स्ट्रेट लाइन आएगा, ठीक है, हम्म,
ठीक है, अब आपको ये बताना है कि किस कंडीशन में, फर्स्ट और सेकेंड कंडीशन में वॉल्यूम दे रखा है कि फर्स्ट कंडीशन में वॉल्यूम स्मॉल कंटेनर है, स्मॉल वेसल है, इसका कम है, और सेकेंड केस में वॉल्यूम ज्यादा है।
हम्म, तो वॉल्यूम कम है, हम्म,
तो पहली बात तो ये करवाने की तो पॉसिबिलिटी नहीं इन दोनों में से अपने को, हाँ बिल्कुल।
ठीक है, ये तो आ ही नहीं सकते क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ग्राफ है तो स्ट्रेट लाइन आएगा, ठीक है,
अब इसके बाद में अपन देखते हैं कि स्लोप किसके इक्वल होगी, N R by we की।
एन आर बाई वी, ठीक है,
तो स्लोप किस केस में ज्यादा, स्लोप इक्वल होती है टेन थीटा के।
बिल्कुल
तो अपन देखते हैं कि फर्स्ट के लिए स्लोप ज्यादा है, फर्स्ट के लिए स्लोप ज्यादा है, इसका मतलब वॉल्यूम कम, हाँ क्यों, बिल्कुल स्लोप इक्वल है एन आर बाई वी के, तो स्लोप फर्स्ट केस में ज्यादा है, इसका मतलब वॉल्यूम कम है फर्स्ट केस में, बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल, स्लोप ज्यादा तो वॉल्यूम कम, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन आ रहा है, ठीक है, हम्म, हम्म, कम है, ठीक है, इसका मतलब यही हो गया फिर तो आंसर अपना, ठीक है, ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर है, वो दे रखा है first second third are three isotherms.
हम्म।
Isotherm से इसका मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर पर दे रखे respectively at T one, T two and T three, temperature will be in order.
ठीक है, ठीक है,
आपको पीवी डायग्राम दे रखे, पीवी डायग्राम दे रखा
बिल्कुल। फर्स्ट वाला टी वन का, सेकंड वाला टी टू का और थर्ड वाला टी थ्री का, ठीक है।
टी थ्री, आपको रिलेशन बताने इनमें, तो पीवी इज इक्वल टू वही एनआरटी, हाँ बिल्कुल।
हम्म, वही बिल्कुल सेम कंसेप्ट का सा ही लगभग क्वेश्चन है, है ना? ठीक है,
तो यहां से ये आ जाएगा P is equal to K by V,
बिल्कुल के बाई वी, और इस बार के की वैल्यू जो है ना वो अपने पास हो जाएगी एन आर टी के इक्वल।
तो P और V में कर, हाँ बिल्कुल।
हम्म
तो देख लो यहां से PV is equal to NRT, first case में, सेकंड केस में, थर्ड केस में, या एट ए पर्टिकुलर प्रेशर देख लो या पर्टिकुलर वॉल्यूम देख लो, ये क्वेश्चन कि-, किसी भी तरीके से किया जा सकता है।
hmm ठीक है। हम्म तो किसी एक को जैसे मान लो मैं प्रेशर को कांस्टेंट कर देता हूं इस लाइन पर, ठीक है।
हाँ पर्टिकुलर, हाँ बिल्कुल पर्टिकुलर प्रेशर के लिए कहेंगे तो ये फर्स्ट केस में, सेकंड केस में और थर्ड केस में वॉल्यूम का आ जाएगा ऑर्डर।
हम्म बिल्कुल, हमारे पास ये जो है वो इन पॉइंट्स पर वॉल्यूम होगा, तो यहाँ पर वॉल्यूम ज्यादा है, यहाँ थोड़ा कम और यहाँ सबसे कम, तो वॉल्यूम अगर ज्यादा होगा तो टेम्परेचर भी ज्यादा होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल ज्यादा होगा, बिल्कुल।
तो भैया इस केस में हमारे पास अ, क्या आएगा, टी वन, टी टू और ये T three, ठीक है।
T, T three, T one maximum आएगा, टी वन मिनिमम आएगा, ठीक, थर्ड आ जाएगा।
तो और आंसर इज थर्ड, ठीक है।
आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, ये पर्टिकुलर प्रेशर लेकर के गया है, वैसे ही पर्टिकुलर वॉल्यूम लेकर के भी कर सकते हो।
हम्म वॉल्यूम लेकर भी कर सकते हैं, ठीक है सर। वॉल्यूम लेकर कैसे करेंगे थोड़ा बता देना।
उस केस में भी वॉल्यूम लेकर के करेंगे तो ये आएगा, ये देखो ये पर्टिकुलर वॉल्यूम हो गया, तो यहाँ ये देख लो, तो P directly proportional to T again.
अच्छा ठीक है, ओके। तो इसका मतलब T, तो यहां पर P सबसे ज्यादा है, अच्छा
तो देखो देखिए किस केस में P मैक्सिमम है, देखो देखिए फर्स्ट केस में P मैक्सिमम है, थर्ड केस में मिनिमम है, इसका मतलब वो मैक्सिमम टेम्परेचर है और ये मिनिमम टेम्परेचर, ठीक है।
P मिनिमम है, ओके ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अपन पीवी की वैल्यू से भी देख सकते हैं, P इंटू वी जो होता है वो P इंटू वी की वैल्यू से भी देख सकते हैं, जो कि इक्वल है एनआरटी के।
हाँ हाँ ठीक है, हाँ बिल्कुल, यहाँ से भी हम देख हम्म हम्म
P इंटू वी की वैल्यू से भी देख सकते हैं, जो कि मिनिमम आएगा इसके लिए थर्ड के लिए, और मैक्सिमम आएगा किसके लिए, फर्स्ट, फर्स्ट के लिए, बिल्कुल, ठीक है।
हम्म टी वन के लिए, फर्स्ट के लिए, ठीक,
ये भी बॉयल्स लॉ का प्रॉब्लम थी।
ओके।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, डायरेक्टली रिलेशन बताना है।
हम्म
तो the relation between various variable of gas gaseous substance are given in the table along with their formula, mark the incorrect relationship. आपको इनकरेक्ट रिलेशनशिप बताना है।
गलत रिलेशन बताना है बेसिकली, तो
हाँ बिल्कुल। तो डेंसिटी एंड मोलर मास में पहले तो ये फॉर्मूला होता है PV is equal to nRT.
हम्म ठीक है, इसी को डेंसिटी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं हम।
हाँ एन को रिप्लेस कर दिया किससे,
तो एन को रिप्लेस करूंगा मैं given mass upon molar mass into R T.
molar mass, बिल्कुल। हाँ हाँ, तो P is equal टू ये हो जाएगा
V को इधर ले आता हूं सर, एम को इधर ले जाता हूं, तो P M is equal to X by V R T, तो ये हमारे पास डेंसिटी हो गई।
R T, ये डेंसिटी हो गया ग्राम पर लीटर में। हाँ, तो P M is equal to D R T.
तो P M is equal to D R T, तो एम इज इक्वल टू आ जाएगा D R T by P.
हाँ P, ये करेक्ट है, ऑप्शन करेक्ट है।
इसका मतलब पहला वाला सही है, ठीक है।
एक वेपर डेंसिटी होती है, एक डेंसिटी होती है। डेंसिटी जो है ना किसी भी गैस की वो पी एंड टी पर डिपेंड करती है।
हम्म बिल्कुल,
जैसे अपन ये डी बताया तो डी किसके इक्वल है, P M by R T के।
अच्छा
तो फॉर ए गिवन गैस ये पी और टी पर डिपेंड करेगी, ठीक है।
बिल्कुल, डेंसिटी प्रेशर और टेम्परेचर पर डिपेंड
जबकि वेपर डेंसिटी है ना वो पी और टी पर डिपेंड नहीं करती, ये मोलिकुलर वेट की हाफ होती है वेपर डेंसिटी, ये डिफरेंस है।
नहीं करती, बिल्कुल ठीक है। वेपर डेंसिटी एक रिलेटिव डेंसिटी होती है, ठीक है।
या बिल्कुल, हाइड्रोजन का मोलिकुलर वेट टू है, molecular weight of gas upon में हाइड्रोजन का मोलिकुलर वेट है।
हम्म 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 हम्म
मतलब एक पर्टिकुलर वॉल्यूम, जैसे कोई भी गैस का पर्टिकुलर वॉल्यूम, जैसे आपने 100 एम एल मीथेन लिया है, 100 एम एल मीथेन का एक पर्टिकुलर पी एंड टी पर जो मास है अपॉन में उसी 100 एम एल का उसी पी एंड टी पर
हम्म हम्म मास है, सेम टेम्परेचर सेम प्रेशर पर हाइड्रोजन का जो मास आएगा, ठीक है, ओके,
100 मास है, उसका जो रेशियो होता है ये वेपर डेंसिटी है। तो वेपर डेंसिटी रेशियो है, इसका मतलब ये पी एंड टी पर डिपेंड करेगा नहीं, डेंसिटी डिपेंड करेगी ये
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। डेंसिटी जो है वो इसकी यूनिट भी होती है, जबकि क्योंकि वो रिलेटिव डेंसिटी है तो वो यूनिटलेस होगी।
हाँ हाँ यूनिटलेस, तो वो एम बाई टू आ जाएगा।
अच्छा ठीक है, ठीक है।
अब देखते हैं अपन सेकेंड देखते हैं, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट जो है in terms of P V T, तो पीवी इक्वल होता है एन आर टी के, R is equal to PV by N T होगा।
अगला स्टेटमेंट, हाँ ये रहा, साफ दिख रहा है यहाँ से, तो इसका मतलब सेकंड भी सही है,
वॉल्यूम एंड प्रेशर में, वॉल्यूम एंड प्रेशर में क्या रिलेशन होगा? एट कांस्टेंट टेम्परेचर अगर कहे तो PV is equal to constant for a for a fixed amount of gas, ठीक है, PV is equal to constant यानी P one V one is equal to P two V two आएगा, is equal to P two V two, ठीक है।
तो बिल्कुल, हाँ हाँ ठीक है, P one V one is equal to P two V two,
तो यहां से V two is equal to ये आ जाएगा P one V one upon में,
P one V one by P two, तो इसका मतलब ये वाला जो है वो अपना क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है।
हाँ तो ये इनकरेक्ट है, करेक्ट नहीं है।
फोर्थ
वॉल्यूम एंड टेम्परेचर, तो वॉल्यूम एंड टेम्परेचर का मतलब वी एंड टी में रिलेशन बताना है एट कांस्टेंट प्रेशर, हाँ बिल्कुल,
डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का रिलेशन आ जाएगा, तो V one by V two is equal to T one by T two, ये रिलेशन आना चाहिए।
is equal to T one by T two, हाँ तो V two is equal to क्या आ जाएगा यहां से,
V two is equal to अपने पास आ जाएगा V one T two by T one, तो इसका मतलब ये भी सही है।
बिल्कुल ये करेक्ट है। आपको ये कहा है कि इनकरेक्ट रिलेशनशिप कौन सा है, तो इनकरेक्ट रिलेशनशिप थर्ड का है, थर्ड आपका आंसर आ जाएगा।
हम्म, तो थर्ड वाला गलत,
ये करेक्ट रिलेशनशिप है इसलिए अपना आंसर नहीं है, ये ये आंसर होगा, ठीक है।
हम्म, ओके ठीक है, ओके सर,
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। 3.06 litre of water vapour is taken at a pressure of 1 atm and 373 Kelvin.
hmm ठीक है,
It is now condensed to water liquid at 373 Kelvin, यानी वेपर का कंडेंसेशन किया है, लिक्विड में कन्वर्ट किया है।
हम्म कंडेंस कर दिया लिक्विड में, ठीक है,
Calculate the volume occupied by water liquid.
H two O liquid,
Density of liquid water दे रखा है 1 ग्राम पर एमएल, तो
ठीक है। यानी ये पूछना चाहता है कि एक वेपर थी अपने पास एक कंटेनर में, उसको कंडेंस कर दिया तो लिक्विड में बदल गया, अब उस लिक्विड का वॉल्यूम कितना है, ठीक है,
हाँ उसका कंडेंसेशन किया, हाँ बिल्कुल, वॉल्यूम क्या होगा, तो डेंसिटी आपको दे रखी है, तो पहले अपन मास बता देंगे, सबसे पहले तो अपन बताएंगे मोल,
वो वाटर वेपर में कितने मोल है ये बता देंगे, हाँ ठीक है, सेम क्योंकि कंडेंस कर दिया तो मोल तो उतने ही रहने।
हाँ ठीक है, फिर मोल जो है वो तो सेम ही रहेंगे, कंडेंस के तो इसका मतलब मोल सेम रहेंगे, मोल से अपने पास में मास आ जाएगा और डेंसिटी वन है तो जो मास होगा वही वॉल्यूम होगा।
अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है,
तो सबसे पहले ये यहां से n is equal to ये अप्लाई करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल सर, पीवी बाई आरटी।
पीवी बाय आरटी। अच्छा इसको आइडियल की तरह ही हमें ट्रीट करना है।
आ कोई भी गैस हो अगर उसके लिए वॉल्यूम दे रखा पी वी और टी दे रखा हो तो मोल फाइंड आउट करने के लिए यही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, वाटर वेपर के लिए हो या अदर किसी गैस के लिए हो, या नॉन रिएक्टिंग अगर गैसियस मिक्सर है तो भी यही अप्लाई करते।
हम्म अच्छा ठीक है, हम्म ठीक है, हम्म ओके,
तो पी अपने को दे रखा है वन एटीएम, इस फॉर्मूले में भी ध्यान रखना है, पी को अगर एटीएम में रखे तो वी को लीटर में रखना है, और उस केस में आर की जो वैल्यू रहेगी वो zero point zero eight two, हाँ बिल्कुल, हाँ, और ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर है तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं, केल्विन में रखेंगे हमेशा।
हम्म बिल्कुल, वो litre वाली 0.0821, ठीक है, ओके, ठीक है, केल्विन में रखते हैं।
तो पी वन है, वी आपको दे रखा है 3.06 और ये हो गया 0.0821 और ये आपका 373।
हम्म, वॉल्यूम 3.06, ठीक है, ठीक है।
तो यहां से मोल बता देंगे ये कितना आ रहा है, देखो
तो इसको सॉल्व करेंगे तो अपने पास आएगा 0.1, ठीक है। तो मोल आ गए अपने पास वाटर के, ठीक है,
0.1 मोल आ गया। तो मास में कन्वर्ट करने के लिए मोलर मास से मल्टीप्लाई करेंगे। वाटर के केस में मोलर मास है 18, 18 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये मास आ जाएगा 1.8 ग्राम, 8 ग्राम मास आ गया, ठीक है।
मल्टीप्लाई कर देते हैं 18, 1.8 ग्राम, ये वाटर का मास आ गया, ठीक है सर,
डेंसिटी है 1 ग्राम पर एमएल, तो वाटर के केस में 1 ग्राम 1 एमएल के इक्वल होगा, तो वॉल्यूम आ जाएगा आपका 1.8।
ठीक है। तो इसका मतलब वॉल्यूम अपने पास आ जाएगा 1.8 एमएल।
अब आप देखो, देखें आपने कंडेंसेशन किया था, ये 3.06 लीटर था वाटर वेपर, और जो हाँ, और अगर कंडेंसेशन करके लिक्विड में कन्वर्ट किया तो देखो देखे वॉल्यूम 1.8 एमएल आ गया, यानी लेस देन 1%।
अच्छा, वेपर का अमाउंट बहुत ज्यादा, मतलब हाँ हाँ, तो गैस बिल्कुल, गैस बहुत ज्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है गैस, गैस स्टेट में अगर कन्वर्ट कर दे तो किसी भी चीज।
हाँ बिल्कुल, हाँ, हाईली कंप्रेसिबल होती है गैस, मतलब इतना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रखा है वेपर ने, वाटर वेपर ने, और वाटर को लिक्विड में कन्वर्ट किया तो रियली जो वाटर के मॉलिक्यूल्स ने जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रखा था वो ये था, यानी वाटर वेपर में अगर वाटर के मॉलिक्यूल्स का अगर वॉल्यूम कहे तो लेस देन 1% है, ठीक है।
अच्छा, ठीक है, हम्म हम्म हम्म, अच्छा, 1%, ठीक है, ओके,
नेक्स्ट देखते हैं, इसका आंसर आ जाएगा 1.8 एमएल।
ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 7 है, equal mass of hydrogen, helium and methane are mixed in empty container at 300 kelvin.
helium, hmm Hmm
When total pressure is 2.6 atm, the partial pressure of hydrogen in the mixture is.
hmm हम्म,
तो पहले मोल बताएंगे अपन, कोई भी अमाउंट ले लो, एम ले लो, 10 ग्राम ले लो, 16 ग्राम ले लो, कोई भी अमाउंट ले लिया,
बिल्कुल, हम्म हम्म हम्म, तो पहले मोलर रेशियो निकाल लेते हैं बेसिकली जो है, ठीक है।
बिल्कुल हाँ,
तो हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन है, ठीक है।
हाइड्रोजन है, हीलियम है, मीथेन है, हम्म, एक्स ग्राम ले लो, हाँ मास ले लिया, हाँ
तो मान लो एक्स ग्राम ले लेता हूं, एक्स इसका, एक्स इसका और एक्स इसका। तो अब मोलर रेशियो निकालने के लिए हम इसको मोलर मास से डिवाइड कर देते हैं, तो इसको 2 से, इसको 4 से और इसका होता है 16 से, ठीक है।
डिवाइड करेंगे, मोल में कन्वर्ट करो, हम्म, और इसको 16 से, हाँ तो अब ये 16 से मल्टीप्लाई कर दो तो सिंपल रेशियो आ जाएगा मोल का,
तो 16 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये तो 8 आ जाएगा, ये 4 आ जाएगा और ये 1 आ जाएगा।
हाँ ये 4 आ जाएगा, हाँ हाँ बिल्कुल।
अच्छा, तो ये मोलर रेशियो आ गया, ठीक है।
अब ये मोलर रेशियो आ गया, आपको पार्शियल प्रेशर बताना हाइड्रोजन का, तो according to Dalton's law partial pressure of a gas is equal to mole fraction of that gas in gaseous mixture into total pressure PT, ठीक है, एनी गैस।
हम्म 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 hmm hmm into total pressure, अच्छा, ठीक है, ठीक है,
तो यहाँ आपको हाइड्रोजन का बताना तो P hydrogen is equal to ये आ जाएगा एक्स हाइड्रोजन, यानी mole fraction of hydrogen in gaseous mixture into P total अपने को दे रखा है 2.6 दे रखा है, तो ये कितना आएगा हाइड्रोजन के लिए 8 अपॉन में,
ठीक है, हाँ, पी टोटल 2.6 दे रखा है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन के लिए खुद के मोल अपॉन सबके मोल 13,
हाँ eight by thirteen into two point six, तो ये पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दिया 8 को, तो आपका आंसर आ गया 1.68।
2.6, ठीक है, 1.6 एटीएम।
यानी सेकंड। अच्छा सर एक बात बताइए, अगर ये गैसें आपस में रिएक्ट कर जाती तो भी हम ये लॉ लगा सकते थे?
हम्म। नहीं नहीं, नॉन रिएक्टिंग गैसियस मिक्सचर के लिए ही अप्लाई है।
अच्छा, मतलब गैसें रिएक्ट कर जाएगी उस केस में ये लागू नहीं होगा।
हाँ हाँ, अप्लाई नहीं होगा ना उस कंडीशन में, ये मोल रहेंगे ही नहीं ना, जो अपने मोल अपन ने लिए हैं ये मोल नहीं रहेंगे उस केस में।
हम्म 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 अच्छा।
तो जैसे गैसें रिएक्शन करे तो आपने जो मोल लिए जैसे ये मोलर रेशियो लिया, ये रहेगा ही नहीं।
हम्म हम्म हम्म
कोई हो सकता है कोई गैस किसी से रिएक्शन करके न्यू गैस का फॉर्मेशन कर, तो नॉन रिएक्टिंग गैसियस मिक्सचर के लिए अप्लाई,
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके। अच्छा, तो इसका मतलब आप कहना चाहते हैं कि डाल्टन्स का जो पार्शियल प्रेशर लॉ है वो केवल नॉन रिएक्टिंग मिक्सचर पर ही एप्लीकेबल।
हाँ अप्लाई होता है बिल्कुल।
ओके सर,
नेक्स्ट देखते हैं
नेक्स्ट क्वेश्चन.
क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। A mixture of methane, nitrogen and oxygen is enclosed in a vessel of 1 liter capacity at 0 degree Celsius. The ratio of partial pressure of gases is 1 ratio 4 ratio 2.
ठीक है।
Total pressure of the gaseous mixture is 2660 mm.
हम्म हम्म
The number of molecules of oxygen present in the vessel is.
ठीक है।
तो पार्शियल प्रेशर का आपको रेशियो दे रखा है, पार्शियल प्रेशर का रेशियो दे रखा है, टोटल प्रेशर ये दे रखा है।
हम्म
जो पार्शियल प्रेशर का रेशियो होता है ना, वही मोल का रेशियो भी होता है बिल्कुल।
मोल, बिल्कुल, हम्म वही मोलर रेशियो होता है। ठीक है
तो यहां से आप इसका प्रेशर बता सकते हो, ऑक्सीजन का प्रेशर बता सकते हैं, पार्शियल प्रेशर कितना आ जाएगा,
ठीक है, बिल्कुल बता सकते हैं। तो हमारे पास जो है वो बेसिकली ये दे रखा है, मोलर रेशियो आ जाएगा कितना, one ratio four ratio two.
four ratio two two.
ठीक है।
ऑक्सीजन के केस में आपको पार्शियल प्रेशर बताना है ऑक्सीजन का, PO two, partial pressure of oxygen, तो, तो क्या आ जाएगा टू अपॉन में सेवन
हम्म hmm is equal to mole fraction टू अपॉन में seven into total pressure two six six zero.
two six six zero, ठीक है, ये थ्री एटी आता है, थ्री एटी, तो ये आ गया सेवन सिक्सटी एम एम, वन एटी एम आ गया ये।
ठीक है, ओके, यानी ये तो वन एटीएम के इक्वल आ गया। अच्छा, तो अब एक काम करते हैं फिर तो PV equal to NRT लगा देते हैं इस पर।
हाँ, ये पार्शियल प्रेशर आ गया, कैपेसिटी जो दे रखी है वन लीटर दे रखी है, यानी वॉल्यूम वन लीटर है, और ये पी आ गया आपका वन एटी एम।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म
आपको मॉलिक्यूल्स बताने हैं तो मोल बता दो पीवी बाई आरटी से, और आरटी क्यों जीरो डिग्री सेल्सियस अगर है और वन एटीएम है, इसका मतलब डायरेक्टली डिवाइड कर दो ना, ठीक है, डायरेक्टली पी
हम्म मोल बिल्कुल ठीक है। अच्छा, बिल्कुल, क्योंकि हमें पता है कि एक मोल किसी भी गैस का हमेशा 22.4 लीटर वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है।
लीटर वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है बिल्कुल। तो अब आप मोल में कन्वर्ट कर दो, फिर मॉलिक्यूल्स बता दो। तो मोल में कन्वर्ट कैसे करेंगे, वॉल्यूम ये वन आ गया अपॉन में 22.4 इंटू एन, बस
हम्म हम्म ठीक है, 22.4 इंटू एन ए। अच्छा, तो ये हमारे पास नंबर मॉलिक्यूल आ गए, number of molecules of oxygen.
number of molecules आ गए। अदर कंडीशंस में दे रखा होता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, पीवी बाई आरटी, हाँ तो पहले मोल बता देते फिर एनए से मल्टीप्लाई करते ही मॉलिक्यूल्स आ जाते, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा ये फर्स्ट आ जाएगा इस केस में, बिल्कुल।
हम्म, तो PV equal to NRT से निकालना पड़ता है। ठीक है, ठीक है, okay sir, फर्स्ट ऑप्शन is correct.
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। टू वेसल्स, ये गैस ए है और गैस बी है, two vessels containing gases A and B are interconnected as shown in the figure. The stopper is opened The gases are allowed to mixed homogeneously.
ठीक है। Hmm
The partial pressure of A and B in the mixture respectively will be. ठीक है, स्टॉपर रिमूव कर दिया यहाँ पर, तो इसका मतलब ये है कि टोटल मोल्स तो वही रहेंगे।
हम्म बिल्कुल, जितने अभी पूरे कंटेनर में मोल है और ओपन कर दिया तो भी मोल तो उतने ही रहेंगे।
हाँ हाँ, मोल, मोल वही रहेंगे, तो मोल कांस्टेंट रहेंगे।
ठीक है,
इसका मतलब PV is equal to nRT apply करो,
बिल्कुल PV is equal to nRT हम अप्लाई करते हैं, मोल कांस्टेंट कर दिया तो इसका मतलब P1 V1 by T1 is equal to P2 V2 by T2, है ना, क्योंकि पहले वाली कंडीशन में हम जब मिक्स नहीं किए थे तब हमने मोल ले लिए N1, और जब मिक्स कर दिए तो मोल N2, यहां से मोल निकालेंगे तो PV बाय RT आएगा, दोनों को इक्वल कर देते हैं।
nRT, बिल्कुल बिल्कुल, hmm hmm, बिल्कुल, हम्म, हाँ बिल्कुल, हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
अब टेम्परेचर नहीं चेंज किया है तो इसका मतलब टेम्परेचर दोनों में कांस्टेंट है, तो इसका मतलब हमारे पास रिलेशन आ जाएगा P1 V1 is equal to P2 V2।
बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है।
ठीक है, अब
तो यहाँ इस केस में ये देखोगे P1 दे रखा है आपको, पहले केस में 8 दे रखा है, रखोगे वैल्यू 8 रखोगे,
हम्म P1 8, ठीक है सर, फिर V1 जो है वो 12 दे रखा है अभी,
V1 12, हाँ अब V फाइनल जो होगा टोटल वॉल्यूम हो जाएगा, अब मिक्स कर दिया इसका मतलब टोटल वॉल्यूम हो जाएगा 12 और प्लस 8 यानी 20 लीटर हो जाएगा।
ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है, 20 लीटर हो जाएगा, 20 लीटर वॉल्यूम आ गया और P2 मेरे को क्या करना है, कैलकुलेट करना है।
हाँ हम्म, हाँ इस केस में इसका प्रेशर फाइंड आउट करना है,
ठीक है, तो P2 जो है वो अपन इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, 4.8।
4.8 आएगा ये, 4.8।
ठीक है, ये P2 आ गया,
ये मतलब इसका 8 एटीएम प्रेशर था, वॉल्यूम ये था तब, अब वॉल्यूम इंक्रीज होकर के क्या हो गया, अपन 20 लीटर हो गया है, तो वॉल्यूम 20 लीटर हो गया, इसका मतलब पी डिक्रीज होगा, 8 एटीएम से डिक्रीज होकर के 4.8 हो गया, ठीक है।
हाँ ठीक है, 20 लीटर हो गया, प्रेशर डिक्रीज होगा। अच्छा ठीक है,
अब उसके लिए देखते हैं, तो उसके लिए हाँ बिल्कुल, इसके लिए 8 लीटर वॉल्यूम था और प्रेशर था 5 एटीएम।
उसके लिए भी हम सेम कंसेप्ट अप्लाई करेंगे, तो उसके लिए जब ये लगाएंगे, हम्म हम्म
अब अपन ने क्या किया, इसको स्टॉपर को रिमूव करते ही वॉल्यूम क्या हो गया, 20 लीटर हो गया, तो वॉल्यूम 20 लीटर हो गया, इसका मतलब पी पर भी इफेक्ट पड़ेगा, पी क्या होगा, डिक्रीज होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होते ही पी डिक्रीज होगा, नंबर ऑफ मोल सेम है और, अ, टेम्परेचर कांस्टेंट।
बिल्कुल, हम्म हम्म ठीक है, हम्म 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 यानी कि 5 एटीएम से कम आएगा। हम्म
हाँ वही PV is equal to constant की कंसेप्ट है।
ठीक है, तो
पी को अगर आप, अ, मतलब वी को अगर इंक्रीज करोगे तो पी डिक्रीज होगा, तो यहाँ गैस बी के लिए प्रेशर कितना आ जाएगा, हाँ
ठीक है, तो पहले 5 दे रखा है, पहले वॉल्यूम 8 दे रखा है, फिर हमें प्रेशर कैलकुलेट करना है, वॉल्यूम जो है वो कितना 20 हो जाएगा, तो P2 इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 2 एटीएम।
हाँ बताना है, फाइनल केस में बताना है, 20 हो गया, 2 आ जाएगा, 2 एटीएम है। हम्म।
इसका मतलब अपना कौन सा आंसर?
ये पार्शियल प्रेशर हो गए हैं।
हम्म
बिफोर मिक्सिंग ये थे 8 and 5, after mixing volume increase हुआ तो ये भी डिक्रीज हुआ और ये भी डिक्रीज हुआ, ठीक है।
hmm hmm ठीक है,
और ये 8 एटीएम से 4.8 हो गया और ये हो गया 5 से टू, 2 हो गया, बिल्कुल।
हम्म हम्म 2 हो गया, ठीक ठीक है, तो इसमें थर्ड वाला ऑप्शन ठीक था अपना।
नेक्स्ट देखते हैं, हाँ हाँ बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं।
ओके,
2 litre of moist hydrogen were collected over water at 26 degree Celsius at a total pressure of 1 atmosphere.
hmm
On analysis it was found that the quantity of hydrogen collected was 0.0788 mole.
Hmm.
What is the mole fraction of hydrogen in the moist gas? ठीक है, इसका मतलब मोइस्ट गैस में का वॉल्यूम दे रखा है आपको 2 लीटर दे रखा है और टेम्परेचर दे रखा है 26 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर भी दे रखा है 1 एटीएम।
ठीक है। हम्म।
तो अपन मोल बता सकते हैं मोइस्ट गैस के, उसमें हाइड्रोजन के मोल दे रखे हैं, वहां से मोल फ्रैक्शन आ जाएगा।
ठीक है। हम्म। ठीक है, वो टोटल मोल आएंगे उससे, PV equal to NRT लगा के पहले मोल बता देते हैं।
हाँ बिल्कुल, वो मोइस्ट एयर के आएंगे।
हम्म।
मोइस्ट एयर का मतलब वहां, अ, मोइस्ट हाइड्रोजन दिया है, इसका मतलब हाइड्रोजन प्लस वाटर भी है उसमें।
हाइड्रोजन प्लस एच टू दोनों है। हम्म। ओके, ठीक है,
ठीक है, तो मोइस्ट एयर के मोल बता देते हैं, तो ये पीवी बाई आरटी का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, पीवी बाई आरटी एंड ये हो गया।
ठीक है। हम्म। मॉइस्ट एयर, ठीक है, तो बिल्कुल वन एटीएम प्रेशर है, टू लीटर दे रखा है, ये zero point zero eight two one और ये ट्वेंटी सिक्स डिग्री है, यानी
बिल्कुल, पी आपको दे रखा है 1, वॉल्यूम आपको दे रखा है 2 लीटर, ये और ये हो जाएगा केल्विन में कन्वर्ट करेंगे तो ये 299 आएगा, 299 आएगा।
टू नाइनटी नाइन केल्विन।
तो ये अगर डिवाइड करते हो तो ये आता है आपका,
ठीक है, इसको डिवाइड करेंगे तो ये आएगा point zero eight zero eight one के आसपास आएगा, पॉइंट जीरो एट वन
ये अगर डिवाइड करेंगे तो ये हो गया,
पूरा लिख दीजिए। हाँ ठीक से, point zero eight two one into two ninety nine,
ये आएगा 0.1, ये आ रहा।
zero eight one, ठीक है। हम्म
तो अब इस केस में अपने क्या ये, अ, मोइस्ट गैस के टोटल मोल आ गए, यानी अब आपको मोल fraction बताने कि उसका मोल फ्रैक्शन क्या होगा।
हम्म H two O plus H टू दोनों के। हम्म
तो ये क्या करेंगे, हाइड्रोजन के मोल अपॉन में टोटल मोल करते हैं, 0.0788 upon में ये आ जाएगा,
बिल्कुल, तो खुद के मोल कितने दे रखे हैं, point zero seven eight eight and divide by point zero eight one.
तो ये आ जाएगा point nine six seven point nine सेवन कह रहा हूँ,
तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो पॉइंट नाइन सिक्स सेवन, यानी option number fourth is correct.
सेवन fourth option. बिल्कुल।
ठीक है सर।
क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। Dominance, dominance of strong repulsive force among the molecule of the gas, मतलब कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर से, अ, रिपल्सन फोर्स का डोमिनेंस को कैसे बताएंगे? तो if Z is equal to Z less than 1 है, इट मींस अट्रैक्शन डोमिनेट है, और Z अगर मोर देन 1 है इट मींस रिपल्सन डोमिनेट है।
हम्म, जेड से, हम्म, ठीक है, हम्म, ठीक है।
ठीक है, तो आप देख लो यहां से
और Z की वैल्यू वन आ जाए तो,
Z is equal to 1 ideal gas के लिए, बिल्कुल हाँ, Z is equal to 1 ideal gas के लिए कंप्रेसिबिलिटी, ये Z ऐसे ही बताया जाता है, ये PV by RT, PV by RT ये Z है।
तो मतलब वहां तो कोई अट्रैक्शन कोई रिपल्शन होगा ही नहीं फिर। हाँ, R T. hmm hmm yes sir, Z को एक और तरीका मैंने पढ़ा था कि Z equal to V real upon V ideal.
अपन ये कह सकते हैं कि हाँ P, PVM, हाँ ये हो गया ना VM real upon में VM ideal, बिल्कुल VM रियल अपॉन में VM आइडियल।
अच्छा ठीक है।
इसका मतलब Z अगर लेस देन 1 है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो रियल वॉल्यूम है वो लेस देन आइडियल वॉल्यूम है, और लेस देन आइडियल वॉल्यूम है इसका मतलब अट्रैक्शन डोमिनेट है, और Z अगर मोर देन 1 है it means VM real more than V, तो इसका मतलब रिपल्सन डोमिनेट है इसका मतलब,
हम्म, हाँ, अच्छा अच्छा, वॉल्यूम कम है तो अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा है। अच्छा okay, ज्यादा है, वॉल्यूम ज्यादा तो रिपल्शन ज्यादा। अच्छा ठीक है, और दोनों इक्वल आ गए, इसका मतलब वो तो आइडियल है, आइडियल गैस को इक्वेशन को फॉलो करेगा।
तो इसका मतलब आइडियल गैस, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा ठीक है।
तो पूरी चीज हो ही गई है, तो आप सिलेक्ट करते हैं ऑप्शन।
कुछ भी नहीं, डायरेक्टली था कि अगर रिपल्सन डोमिनेट है इसका मतलब जेड क्या होगा, तो जेड मोर देन वन होगा, जेड मोर देन।
हाँ। हम्म। अच्छा, ठीक है, ओके।
ये, ये कहा है कि डोमिनेंस जो है स्ट्रॉन्ग रिपल्सिव फोर्स की वो किस पर डिपेंड करेगी, जेड पर डिपेंड करेगी।
हम्म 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 बिल्कुल जेड पर एक से ज्यादा होना चाहिए।
जेड क्या होना चाहिए, मोर देन वन होना चाहिए, हाँ तभी रिपल्सन।
ठीक है सर,
और अट्रैक्शन अगर होता तो ये आ जाता, थर्ड आ जाता।
ठीक है, ठीक, ओके सर।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे। Which of the following options correctly matches the value of van der Waals constant A for the gases?
हम्म
ये A की वैल्यू दे रखी है, A means
अच्छा, ए का मतलब होता है van der Waals gas constant for pressure, pressure वाला, ठीक है। और ए जो है वो बेसिकली शायद बताता है अट्रैक्शन फोर्स के बारे में।
अट्रैक्शन बिटवीन गैस मॉलिक्यूल्स को बता, A and B van der Waals constant है, बी साइज ऑफ मॉलिक्यूल को बताता है और बी इक्वल होता है जिसको एक्सक्लूडेड वॉल्यूम कहते हैं, बी इज इक्वल टू ये आता है four into four by three pi R cube into ये बी है।
अच्छा, ठीक है। हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म four by three pi R cube into N A.
तो बी किस पर डिपेंड करेगा, आर पर, यानी साइज ऑफ मॉलिक्यूल पर।
हम्म आर पर, साइज पर, ठीक है।
और ए जो है ना ये डिपेंड करता है अट्रैक्शन बिटवीन गैस मॉलिक्यूल्स पर, जितना अट्रैक्शन ज्यादा होगा गैस के मॉलिक्यूल्स में ए की वैल्यू उतनी ही ज्यादा होगी, ठीक है।
अच्छा, उतनी ज्यादा होगी, ठीक है, ठीक है।
और अपन देखते हैं यहाँ पर आपको इनर्ट गैस दे रखी है टू, हीलियम एंड नियॉन दे रखी है।
हाँ, हीलियम और नियॉन दे रखी है,
तो हीलियम और नियॉन अगर दे रखी है तो हीलियम एंड नियॉन के लिए अगर आपको कहे कि ए का ऑर्डर क्या होगा तो साइज पर भी डिपेंड करेगा
बिल्कुल साइज पर डिपेंड करेगा, साइज और मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट क्योंकि अट्रैक्शन फोर्स को रिप्रेजेंट करता है।
ये, बिल्कुल
तो अब जो अपने पास इनर्ट गैसें होती है वहां तो एक ही तरीके का अट्रैक्शन लगता है, van der Waals force of अट्रैक्शन, जो कि मॉलिक्यूलर वेट के प्रोपोर्शनल होता है।
हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल
तो इसलिए इनमें से नियॉन का ए ज्यादा होना चाहिए।
नियॉन का ये ज्यादा होना चाहिए हीलियम से।
हाँ
तो ये दो वैल्यू दे रखी देखना, पॉइंट टू वन सेवन और five point four six four.
ठीक है,
Obviously inert gases के लिए अट्रैक्शन मिनिमम होगा, अदर के कंपैरिजन में मिनिमम होगा, मतलब कि इनर्ट गैसेस के लिए ये ऑलमोस्ट ना के बराबर।
हाँ, बाकी औरों से मिनिमम ही होगा। हम्म हम्म
तो ये देखना ये इनर्ट गैसेस के लिए आएंगे, इसमें से ये हीलियम के लिए आएगा, ये नियॉन के लिए आएगा।
हम्म ठीक है,
तो यहां से आपको ऑर्डर तो पता लग गया है, बाकी ये भी कंपैरिजन कर सकते हैं मॉलिक्यूलर वेट से,
बिल्कुल, एक हीलियम के लिए एक नियॉन के लिए, ठीक है, बिल्कुल कर सकते हैं, इनको भी कंपेयर कर सकते हैं कि भाई यहाँ 24.06 दे रखा है तो हम्म ठीक है,
ठीक है। फोर है और वो एटीन है, इसका मतलब इसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा है। तो ये बेंजीन के लिए तो ये टोलुइन के लिए हो गया, ये हीलियम के लिए तो वो नियॉन के लिए हो गया।
बिल्कुल।
तो ऑर्डर यहां से मिल गया आपको हीलियम, हाँ बिल्कुल हो गया।
इसका मतलब अच्छा हीलियम और नियॉन वाला तो एक ही ऑप्शन है अपने पास, फोर्थ वाला, तो इसी से हो सकता है।
और फिर वो अकॉर्डिंग टू ये भी सेकंड और थर्ड भी करेक्ट बिल्कुल ज्यादा हो गया।
हम्म यहाँ इसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा है तो इसकी ए की वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। 100 ml of oxygen gas diffuses in 10 second, 100 ml of gas X diffuses in T second, gas X and time T can be.
हम्म
तो इस केस में अपन ये बताते हैं रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है R inversely proportional to root of density, और डी अभी बताया था D is equal to P M by R T.
hmm diffused hmm P M by R T,
तो at particular P and T, at particular P and T का मतलब आर तो वैसे भी कांस्टेंट है, तो डी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, एम के।
hmm हम्म एम के,
तो यहां से क्या आ जाएगा, आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल आएगा किसके, रूट, रूट एम के, कोई डाउट नहीं है।
रूट एम के, हम्म ना,
तो यहां से अपन ये कह सकते हैं R one by R two किसके इक्वल आ जाएगा, R one by R two is equal to root,
under the root M two by M one,
बिल्कुल M two by M one.
ठीक है।
आर वन को अपन ऐसे नोट कर सकते हैं V one by T one और ये हो गया V two by T two is equal to root M two by
T one T two ऊपर चला जाएगा। तो in this case हमारे pass under the root M two by M one
M one. Volume same है तो यहां से T two by T one किसके इक्वल आ जाएगा, T two by T one is equal to
is equal to under the root M two by M one.
M one. ठीक है, अब अपन कंपैरिजन करते हैं क्योंकि फर्स्ट केस में तो आपको टाइम दे रखा है, गैस भी दे रखी है, यानी टी वन आपको दे रखा है, टेन दे रखा है, हाँ
ठीक है, हम्म, ठीक है, टेन और टी टू चेक करना है is equal to M one की वैल्यू जो है वो गैस कौन सी दे रखी है, ऑक्सीजन, तो यानी एम वन तो हो गया थर्टी टू और एम टू चेक करते हैं।
ऑक्सीजन दे रखी है, बिल्कुल हाँ रख करके रख करके वैल्यू रख करके देख लेते हैं।
तो फिर तो अपन को जो है क्योंकि दो अननोन चीजें हो गई तो ऑप्शन से ही चेक करना पड़ेगा।
पहले केस में मॉलिक्यूलर वेट टू रखो और टाइम बता दो।
हम्म, यहां पर टू रखता हूं तो
देखो अगर एक वैल्यू रख करके दूसरा चेक कर लेते हैं, हाइड्रोजन रखो, मॉलिक्यूलर वेट हाइड्रोजन का
ठीक है, हम्म, तो T two by ten is equal to two by thirty two, यानी one by sixteen, one by four आ जाएगा।
is equal to, हाँ
तो टी two by ten बिल्कुल, इसका मतलब तो पहला ही ऑप्शन मैच हो गया।
बिल्कुल, तो ये आ गया T two is equal to आ गया टू पॉइंट फाइव सेकेंड, ये पहला ही करेक्ट हो गया। बाकी आपको क्या करना होगा, गैस का मॉलिक्यूलर वेट वहां पुट अप करोगे, टाइम आएगा आपके पास।
अच्छा अच्छा अच्छा,
अगर मॉलिक्यूलर वेट रखने से टाइम जो आ रहा है वो करेक्ट है तो इसका आप, आपका आंसर करेक्ट है वो, बिल्कुल।
तो इसका मतलब वो ऑप्शन ठीक है। अच्छा अच्छा, तो अपना यहाँ तो पहला ही आ रहा है तो ठीक है।
फर्स्ट ऑप्शन ही आ गया कि हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर वेट अपने रखा तो टाइम उसके लिए आ गया 2.5 सेकेंड, इसका मतलब हाइड्रोजन एंड 2.5 सेकेंड, ये pair Correct है, बिल्कुल ठीक है।
हम्म हम्म हम्म, okay, first is correct. Okay sir, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। एम टू ओ एक्स एक गैसियस ऑक्साइड है, कंसिस्ट ऑफ 36.32% ऑक्सीजन, यानी एक तो एम है और एक ऑक्सीजन है, इसमें टू कंपोनेंट है जिसमें ऑक्सीजन की परसेंटेज ये दे रखी है।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा,
In an experiment, the ratio of rate of diffusion of carbon dioxide and that of oxide M2OX is found to be 4.7 ratio 4.6.
hmm,
The exact atomic weight of the element M is, ठीक है, तो रेशियो 4.7 एंड 4.6 दे रखा है, ऑलमोस्ट वन ही।
ठीक है, ये तो वन रेशियो वन ही है।
हाँ
अच्छा, ये वन रेशियो वन आ गया तो फिर तो इसका मॉलिक्यूलर वेट भी बराबर ही आएगा।
बिल्कुल
ठीक है, दोनों गैस का यानी एम टू ओ एक्स और दूसरा सी ओ टू दे रखा है अपन को, तो यानी एम टू ओ एक्स का मॉलिक्यूलर वेट आ गया कितना, फोर्टी फोर।
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है, क्योंकि अभी हमने देखा था कि भाई जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो मॉलिक्यूलर वेट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो अगर ये वन रेशियो वन आ गया तो मॉलिक्यूलर वेट आ गया फोर्टी फोर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
अब
बिल्कुल। और 44 मोलिकुलर वेट आ गया तो एम का आपको एटॉमिक वेट बताना है, एम का एटॉमिक वेट बताना है तो परसेंटेज दे रखी है ऑक्सीजन की और वहां से एम का परसेंटेज कंपोजिशन से,
अच्छा, तो आपने मोल कंसेप्ट में बताया था सर परसेंटेज निकालना कि परसेंटेज इज इक्वल टू अपने पास होता है कि जैसे मान लो ऑक्सीजन का परसेंटेज गिवन है, तो मान लिया ऑक्सीजन में सिक्सटीन एक्स हो जाएगा ऑक्सीजन का मास,
हम्म, बिल्कुल एक्स एटम है वन मॉलिक्यूल में तो atomic weight into number of atom 16x upon में मॉलिक्यूलर वेट अपन ने बता दिया,
ठीक है, और टोटल मॉलिक्यूलर वेट हो गया फोर्टी फोर मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, यही होगा।
हाँ तो यहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की वैल्यू यहां से वन आ रही है,
ठीक है, तो, तो x is equal to अपने पास आ गया वन।
वन,
अच्छा, तो फिर इसका मतलब फॉर्मूला अपने पास हो गया एम टू ओ।
हाँ
तो आपको तो एटम, अपन को तो एटॉमिक मास पूछा है, तो इसको एक्स मान लेते हैं, तो यानी कि टू X plus sixteen is equal to forty four, then in this case x equal to अपने पास ये आ, आ गया कितना, 16 माइनस करेंगे इसमें से 28 बाई टू यानी कि 14।
एम का पूछा है एटॉमिक वेट, is equal to या x is equal to fourteen आ गया। हाँ बिल्कुल फर्स्ट आ जाएगा, बिल्कुल।
ठीक है, तो यानी option number first is correct. ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं 15 देखते हैं, सिंपल सी प्रॉब्लम है, a gas act as an ideal gas at.
हम्म हम्म
कोई भी गैस ऐसे रियल आइडियल क्या होता है, रियल आइडियल बिहेवियर होता है या कंडीशंस होती है रियल और आइडियल।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये 10 में से ये 4 गैस तो आइडियल है और 6 रियल है, एक ही गैस रियल भी है और वही गैस आइडियल भी है।
अच्छा, और वो आइडियल भी हो सकती है।
तो इसका मतलब आइडियल कंडीशंस है, कोई गैस आइडियल गैस नहीं है, कंडीशंस ही आइडियल और रियल है।
अच्छा, हम्म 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 रियल है।
मतलब एक ही गैस है, वो गैस आइडियल की तरह भी बिहेव कर सकती है पर्टिकुलर सेट ऑफ कंडीशंस में, और वो रियल की तरह भी बिहेव कर सकती है।
अच्छा, हम्म हम्म अगर गैस की कंडीशन हम चेंज कर दे तो उसको आइडियल में बदल सकते हैं।
हाँ, रियल को आइडियल में और आइडियल को रियल में कन्वर्ट किया। किसी भी गैस को आइडियल बिहेवियर कर सकती है कोई भी गैस, और रियल की तरह भी बिहेवियर कर सकती है।
अच्छा, ठीक है। हम्म
तो यहाँ अपने को ये कहा है कि a gas act as an ideal gas at, कब आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी रियल गैस, ये कहा है।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है,
तो अपन ये काउंट करते हैं कि वहां अट्रैक्शन या रिपल्सन मिनिमम होना चाहिए, the volume occupied by gas molecules जो है वो कि, हाँ ठीक है।
बिल्कुल होना चाहिए, वो भी नेग्लिजिबल होना चाहिए आइडियल गैस के लिए। हाँ,
तो ऐसा आइडियल की तरह बिहेव करने के लिए मॉलिक्यूल्स के बीच में डिस्टेंस होनी चाहिए। डिस्टेंस कब रहेगी?
अच्छा, ठीक है।
जब पी लो होगा, क्योंकि प्रेशर इंक्रीज करोगे तो मॉलिक्यूल्स क्लोज आएंगे ना, तो लो प्रेशर होगा, इसका मतलब वॉल्यूम, वॉल्यूम ज्यादा होगा और डिस्टेंस ज्यादा होगी।
प्रेशर, ठीक है, बिल्कुल बढ़ेगा, रिपल्शन होगा, ठीक है, रिपल्शन का मतलब डिस्टेंस ज्यादा होगी,
डिस्टेंस, डिस्टेंस ज्यादा होगी, इसका मतलब रिपल्सन या अट्रैक्शन कम होगा, डिस्टेंस पर डिपेंड कर, ठीक है।
कम होगा। हम्म हम्म हम्म
और अगर टेम्परेचर को भी इंक्रीज करोगे तो भी सेम कंडीशन है, टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे तो भी मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी, इसका मतलब डिस्टेंस इंक्रीज होगी।
बिल्कुल बिल्कुल, दूर दूर भागेंगे वो।
हाँ, तो गैस के आइडियल की तरह बिहेव करने की पॉसिबिलिटी इंक्रीज होगी जब आप टेम्परेचर इंक्रीज करो या प्रेशर को डिक्रीज करो।
हम्म हम्म अच्छा, ठीक है, तो
इसका मतलब एक रियल गैस आइडियल गैस की तरह बिहेव कब करेगी? एट, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसमें से ऑप्शन सेलेक्ट।
कम प्रेशर, प्रेशर तो कम होना चाहिए, टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए। अच्छा, तो low pressure high temperature, option number second is correct.
और इसका अगर उल्टा पूछते तो एक an ideal gas behave as real gas at, तो क्या कर देते?
इसका उल्टा हो जाता, ठीक है, यानी वहां high pressure low temperature.
बिल्कुल बिल्कुल, at high pressure low temperature, बिल्कुल।
अच्छा, ठीक।
क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, कैलकुलेट मोलिकुलर डायमीटर, डायमीटर बताना है, टू आर बताना है for a gas if its molar excluded volume, molar excluded volume, हाँ बिल्कुल, बी जो है वो है 3.2 पाई एम एल है, एम एल कहो या सीसी कहो एक ही बात है, आपको नैनोमीटर में बताना आंसर, तो करिए देखें सर कैलकुलेशन,
hmm hmm volume अभी बात करी थी बी की। हम्म हम्म ठीक है, ओके सर। अभी बी जो है वो आपने कहा था कि ये होता है four into four by three pi R cube into N A, ठीक है।
pi, बिल्कुल
तो अगर मैं यहां पर बी की वैल्यू रख दूं तो ये आ गया अपने पास three point Two pi centimetre cube है, तो यहां से आर की वैल्यू सेंटीमीटर में आएगी, तो ये पाई से पाई क्या हो गया, कैंसिल हो गया।
बिल्कुल 3.2 pi क्यूब, बिल्कुल बिल्कुल सेंटीमीटर में आएगी, बिल्कुल कैंसिल हो, हाँ।
तो यहां से अगर मैं आर निकालूंगा इसको सॉल्व करके, आर क्यूब की वैल्यू ये है 6.02 into ten to the power 23, तो ये आएगा हमारे पास ten to the power minus twenty four.
बिल्कुल four, तो are is equal to,
तो R equal to ten to the power minus eight centimetre. अब ten to the power minus eight option में है, लेकिन यहां ये गलती नहीं करूंगा मैं कि ten to the power first tick कर दूं।
हाँ पहली बात तो ये आर आया है और दूसरी बात ये है कि ये सेंटीमीटर में आया है, तो आपको आर नहीं बताना पहली बात।
हाँ, सेंटीमीटर में आया है, टू आर बताना है, टू आर, ठीक है,
हाँ, और दूसरी बात ये आर अगर ये आया तो टू आर क्या हो जाएगा, two into eight, but ये सेंटीमीटर में होगा, आपको नैनोमीटर में बताना, तो वन नैनोमीटर इक्वल होता है टेन की पावर माइनस नाइन मीटर के, और सेंटीमीटर कहे तो टेन की power minus seven centimetre, ठीक है, कन्वर्ट कर दो, बिल्कुल
two into ten to the power minus eight, ठीक है, हाँ, हम्म, नाइन मीटर, ठीक है, seven centimetre. तो इसको जो है वो अपन क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो two R is equal to अपने पास आ जाएगा कितना, two into ten to the power minus eight and divide by ten to the power minus seven, यानी कि आएगा पॉइंट नैनोमीटर, ठीक है, यानी option number fourth is correct.
टू नैनोमीटर, बिल्कुल
कई बार क्या करते हैं कि जल्दबाजी में जो है ten to the power minus eight दिखा और पहला ही ऑप्शन मिल गया और गलत और हो गया।
हाँ बिल्कुल। ये भी देखना है कि यूनिट क्या दे रखी है, और सेकंड ये भी देखना है कि रेडियस दे रखी है कि डायमीटर दे रखी है, तो पॉइंट वन भी दे रखा है यहाँ, दोनों ही दे रखे हैं, और टेन की पावर माइनस एट भी दे रखे हैं, यानी दो पॉसिबिलिटी थी यहाँ की गलत होने की।
हाँ, हम्म, हम्म, मतलब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम्म, ओके,
तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं।
हम्म,
Select incorrect statement, incorrect statement select करना है। We can condense vapour simply by applying pressure, ये कहा है कि प्रेशर अप्लाई करके अपन वेपर का कंडेंसेशन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, बिलो, बिलो क्रिटिकल टेम्परेचर कर सकते हैं, बिल्कुल प्रेशर अप्लाई करके गैस का कंडेंसेशन किया जा सकता है, लेकिन क्या होना चाहिए, टेम्परेचर उसके क्रिटिकल टेम्परेचर से कम होना चाहिए।
ठीक है, मतलब प्रेशर अप्लाई करेंगे। क्रिटिकल टेम्परेचर का मीनिंग थोड़ा सा बता देंगे।
क्रिटिकल टेम्परेचर का मतलब वो मैक्सिमम टेम्परेचर है, जैसे एक गैस ए है जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर 300 केल्विन है, इसका मतलब ए गैस को लिक्विफाई कर सकते हो by applying pressure up to 300 kelvin.
ठीक है, Up to 300, यानी कि इससे ज्यादा होते ही वो
हाँ, अगर प्रेशर अप्लाई करोगे तो ए को लिक्विफाई नहीं कर सकते प्रेशर, कितना ही प्रेशर अप्लाई कर दो, जैसे 300.1 केल्विन ही अगर कहे ना, गैस ए को आप लिक्विफाई नहीं कर सकते 300.1 केल्विन पर भी अगर उसका क्रिटिकल टेम्परेचर 300,
चाहे कितना भी प्रेशर लगा दे। अच्छा, हाँ, और इससे नीचे रखें 299 रख लिया तो?
बिल्कुल इजीली कर सकते हो, 298 पर भी कर सकते हो, अप टू 300 कर सकते हो, बिलो 300 कर सकते हो।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, हम्म,
300 वो मैक्सिमम टेम्परेचर है जहां तक प्रेशर अप्लाई करके लिक्विफाई कर सकते हो आप गैस।
ओके। अच्छा, एक क्रिटिकल प्रेशर भी होता है, उसके बारे में भी?
हाँ, क्रिटिकल प्रेशर होता है बिल्कुल एग्जैक्टली क्रिटिकल टेम्परेचर, जैसे मैंने ये गैस के लिए क्रिटिकल टेम्परेचर 300 केल्विन बताया, तो इसको 300 केल्विन पर भी लिक्विफाई कर सकते हो, 299 पर भी कर सकते हो, 298 पर भी कर सकते हो, हाँ बिल्कुल।
हम्म, हम्म, इससे कम पर किसी पर भी। हम्म,
लेकिन एग्जैक्टली अगर 300 केल्विन पर आपको लिक्विफाई करना हो, उस कंडीशन में जो प्रेशर की रिक्वायरमेंट होगी ना, उसको कहेंगे क्रिटिकल प्रेशर।
हम्म, हम्म। अच्छा, जैसे मान लो 4 एटीएम की रिक्वायरमेंट है, तो अब इसमें क्या समझे हम?
कब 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 रिक्वायरमेंट है?
300 पर 4 एटीएम की।
एग्जैक्टली 300, यानी क्रिटिकल टेम्परेचर पर किसी भी गैस को लिक्विफाई करने के लिए जितना मिनिमम प्रेशर चाहिए वो क्रिटिकल प्रेशर।
हम्म, हम्म, अच्छा अच्छा, यानी कि प्रेशर जो है वो चार या चार से ज्यादा लगाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
चार से कम लगाऊं तो 300, चार से कम होगा तो वो लिक्विड में चेंज नहीं होगी।
हाँ, ये, ये मिनिमम प्रेशर चाहिए।
ये मिनिमम प्रेशर है 300 केल्विन पर।
कब? केल्विन पर, क्रिटिकल टेम्परेचर पर। लिक्विफाई तो इसको 298 पर भी कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म
298 पर जो प्रेशर की रिक्वायरमेंट होगी उसको क्रिटिकल प्रेशर नहीं करेंगे।
उसको क्रिटिकल नहीं बोलेंगे।
हाँ, और ये क्रिटिकल वॉल्यूम भी होता है, तो अपन ये कहेंगे at critical temperature and critical pressure the volume of one mole gas is known as critical volume.
अच्छा। हम्म हम्म hmm Okay.
One mole gas का जो वॉल्यूम होगा ना कब?
हम्म हम्म क्रिटिकल टेम्परेचर पर VC, Okay, पीसी और टीसी पर जो वॉल्यूम होता है उसको वीसी बोलते हैं।
At PC and TC is known as VC. बिल्कुल। अब ये सेकंड ऑप्शन यही है, to liquefy a gas one must lower the temperature below TC and also apply pressure.
हम्म hmm ये तो फिर सही हो गया, ठीक है।
बिल्कुल ये करेक्ट हो गया।
हम्म
और मस्ट है ये, अगर आप उससे नीचे टेम्परेचर नहीं लेके आओगे तो लिक्विफाई नहीं कर सकते।
हम्म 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 हम्म
थर्ड ये देखोगे कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर यानी Z at critical point is independent of the nature of gas.
hmm
तो ये पीसीवीसी अपॉन में जो होता है ना आरटीसी, ये इक्वल होता है थ्री बाई एट के at critical condition.
ठीक। हम्म हम्म three by eight, तो ये तो कांस्टेंट हो गया फिर किसी भी गैस, क्योंकि आर हर गैस के लिए कांस्टेंट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये PCVC by RTC is equal to three by eight आएगा।
हाँ हम्म
ये इंडिपेंडेंट है नेचर ऑफ गैस, तो ये करेक्ट है।
तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही है।
आपको तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है।
हम्म हम्म हम्म
लास्ट देख लो, under critical state compressibility factor is one, not one, less than one है, थ्री बाई एट है ये।
ना, ये हम बता रहे हैं थ्री बाई एट है, तो इसका मतलब fourth statement is incorrect, incorrect, incorrect पूछा है।
बिल्कुल correct है, incorrect आपको इनकरेक्ट का है, आपका आंसर सही है, वो ऑप्शन इनकरेक्ट है बिल्कुल।
हम्म हाँ, ऑप्शन जो है वो फोर्थ है। कई बार इसमें भी कंफ्यूजन हो जाता है।
हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत पेशेंस के साथ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, बहुत ध्यान से अपन को क्वेश्चन पढ़ना पड़ता है।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। लिक्विफाई होने के लिए ऑर्डर पूछा है, what is the correct increasing order of liquefiability of the gases. ये क्रिटिकल टेम्परेचर पर डिपेंड करता है।
हम्म
जो टीसी का इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा ना, वही ए का इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा, वही लिक्विफाई होने का इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा, वही सॉल्युबिलिटी का इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा, वही एक्स बाई एम का भी इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा।
हम्म अच्छा अच्छा, और ए जो है वो basically attraction force, यानी यहां से हम एक आइडिया ये लगा सकते हैं कि अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा उसका लिक्विफिकेशन जल्दी होगा।
A attraction between gas molecules, हाँ बिल्कुल, Easily liquefiable gases are more soluble, more adsorbed, ठीक है।
अच्छा। हम्म
और इसके लिए जो इजीली लिक्विफिएबल होगी इसका मतलब उसके लिए क्रिटिकल टेम्परेचर उतना ही ज्यादा होगा।
हम्म हम्म,
तो क्रिटिकल टेम्परेचर का इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना, ये गैसेस के लिए ये होता है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, सीओ है, सी एच फोर है, सी ओ टू है, एन एच थ्री है, एच सी एल है, ये सल्फर डाइऑक्साइड, ये क्रिटिकल टेम्परेचर का इंक्रीजिंग ऑर्डर है।
अच्छा ठीक है, ठीक है। हम्म हम्म अच्छा, ओके, क्रिटिकल टेम्परेचर का इंक्रीजिंग ऑर्डर, तो ये लिक्विफिकेशन का ऑर्डर हो जाएगा।
बिल्कुल, ये टीसी का इंक्रीजिंग ऑर्डर है और यही ए का भी इंक्रीजिंग ऑर्डर है और ये एक्स बाई एम का भी इंक्रीजिंग ऑर्डर है, और वाटर के अंदर सॉल्युबिलिटी या किसी भी लिक्विड में सॉल्युबिलिटी का है तो उसका भी इंक्रीजिंग ऑर्डर है।
हम्म हम्म अच्छा, ये ऑर्डर याद ही रखना पड़ेगा सर।
हाँ बिल्कुल,
ठीक है, या अ, यहाँ कुछ ऐसा मॉलिक्यूलर फोर्स से भी, जैसे मान लो, हाँ, जैसे अपन को जो है वो बेसिकली ये नहीं देता, मान लो एक एन एच थ्री दे दिया जो है वो ती, ये तीन चार गैसें दे दी, तो यहाँ जैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है तो इसका ए ज्यादा हो गया, ये वाला पोलर होता है, है ना, और फिर ये दोनों नॉन पोलर, तो मॉलिक्यूलर उसी बेसिस पर बनाया गया होगा।
हाँ बिल्कुल देख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये अरेंज किया गया सारे फोर्स अप्लाई करके। हाँ हाँ कोई भी दे दो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ उसी बेसिस पर ही ऑर्डर, ऑर्डर नोट किया, ऑर्डर अरेंज किया है उसी बेस पर।
ठीक है, तो अपना जो है इनमें से क्या हो जाएगा बेसिकली?
हाइड्रोजन नाइट्रोजन, हाइड्रोजन के लिए मिनिमम आएगा बिल्कुल, ये हाइड्रोजन के लिए मिनिमम होता है, ए पर डिपेंड करता है क्रिटिकल टेम्परेचर, तो ये हाइड्रोजन आएगा मिनिमम, यानी हाइड्रोजन से स्टार्ट होगा, फिर नाइट्रोजन, फिर सी एच फोर और सी ओ टू, ये हो गया फर्स्ट ये हो गया
ठीक है, हम्म हम्म ठीक है, ओके, ठीक है, ओके। तो ये अपना लिक्विफिकेशन का ऑर्डर हो गया।
बिल्कुल।
ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 है, स्टेटमेंट से केटीजी के अकॉर्डिंग टू केटीजी यानी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, तो आपको स्टेटमेंट दिया, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, ये तो डायरेक्टली ये कुछ भी नहीं है।
केटीजी के स्टेटमेंट। हम्म
फर्स्ट है कोलिजन आर ऑलवेज इलास्टिक, हाँ कंप्लीटली इलास्टिक कोलिजन होगा,
सही है, इलास्टिक ही होती है, कंप्लीटली इलास्टिक होती है, यानी गैस के मॉलिक्यूल जब टकराते हैं तो एनर्जी का लॉस नहीं होता है।
कोलिजन होगा तो एनर्जी का लॉस नहीं होगा, बिल्कुल 100% इलास्टिक होगा, always elastic.
ठीक है, हम्म हम्म First statement is correct.
Heavier molecules transfer more momentum at the wall of container, बिल्कुल
हम्म ठीक है, जितना ज्यादा भारी P is equal to M V, ठीक है, तो मास ज्यादा तो मोमेंटम भी ज्यादा ही अप्लाई होगा बेसिकली।
M V, बिल्कुल ट्रांसफर मोमेंटम उतना ही ज्यादा ट्रांसफर होगा जितना मॉलिक्यूल हैवियर होगा, जितना मास ज्यादा होगा,
हम्म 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 ठीक है, तो सेकंड इज ऑल्सो करेक्ट.
बिल्कुल। Only small number of molecules है वेरी हाई वेलोसिटी, बिल्कुल वेरी हाई वेलोसिटी वाला मॉलिक्यूल का फ्रैक्शन भी बहुत कम होगा और वेरी लो वेलोसिटी वाले मॉलिक्यूल्स का भी फ्रैक्शन बहुत कम होगा, बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म वो मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व वाला तो नहीं चर्चा कर रहे आप, बेल शेप कर्व आता है।
तो ये हाँ बिल्कुल यही बात है, ये आता है।
अच्छा,
तो ये जो मॉलिक्यूल है जिसको मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी कहते हैं, ये मोस्टली मॉलिक्यूल की वेलोसिटी है, यानी बिल्कुल बिल्कुल ये fraction of molecule and speed of molecule में ग्राफ है, तो ये करेक्ट बिल्कुल, ये ऐसे भी करेक्ट होता, only small number of molecules है, वेरी लो की जगह वेरी हाई की जगह वेरी लो आता तब भी ये करेक्ट था, बिल्कुल हाँ बिल्कुल।
सबसे सबसे ज्यादा फ्रैक्शन के पास ये वाली वेलोसिटी होती है। अच्छा, हम्म हम्म ठीक है, तो इसका मतलब थर्ड इज थर्ड भी सही है अपना। हम्म हाँ, तो भी जो है वो अपन ऐसा बोल सकते थे। ठीक है,
नेक्स्ट में between collisions the molecules move in straight line with constant velocities, बिल्कुल इन बिटवीन कोलिजन जब तक अदर मॉलिक्यूल के साथ या कंटेनर की वॉल के साथ कोलिजन नहीं होगा तब तक स्ट्रेट लाइन में मूवमेंट मूव, बिल्कुल
हम्म स्ट्रेट लाइन में मूव करेगा, यानी कि जैसे ये वॉल है तो यहाँ से यहाँ तक टकराने जाएगा तो ये स्ट्रेट लाइन ही होगी अपने पास।
हम्म बिल्कुल हाँ, अदर मॉलिक्यूल से भी कोलिजन करेगा तभी उसकी डायरेक्शन बदलेगी, हाँ दूसरे मॉलिक्यूल या कंटेनर की वॉल के साथ कोलिजन होगी तभी डायरेक्शन बदलेगी, बिल्कुल
हम्म अच्छा, मतलब दूसरे मॉलिक्यूल के साथ जैसे यहाँ से टकरा के दूसरे मॉलिक्यूल तो डायरेक्शन चेंज होगी। ओके, तो सारे स्टेटमेंट सही हो गए फिर तो, इसका मतलब फोर्थ option is correct.
हाँ बिल्कुल 1 2 3 4 आ जाएगा इसका। हाँ Last question है, at what temperature will the hydrogen molecule have the same kinetic energy per mole as nitrogen molecule at 298 Kelvin?
Okay, हम्म
तो काइनेटिक एनर्जी जो है पर मॉलिक्यूल कहो चाहे पर मोल कहो, यहाँ पर पर मोल है, पर मोल काइनेटिक एनर्जी ये होती है three by two R T होती है, यानी गैस पर तो डिपेंड करती ही नहीं है ना।
हम्म R T, ये तो आर तो क्या कांस्टेंट होता है सबके लिए।
बिल्कुल किसी भी गैस के लिए अगर कहे तो 1 मोल गैस के लिए काइनेटिक एनर्जी ये आएगी, और पर मॉलिक्यूल के लिए कहे तो three by two R by N A यानी के आ जाएगा।
हम्म हम्म R by N A, Boltzmann constant.
हाँ बिल्कुल, तो ये पर मॉलिक्यूल की है और ये पर मोल की है, ओनली किस पर डिपेंड करेगी, टी पर डिपेंड।
ठीक है, हाँ ठीक है, टेम्परेचर, टेम्परेचर का ही फंक्शन होती है वो तो,
तो सेम टेम्परेचर पर वही हो जाएगी, सेम आ जाएगी। आपको कहा है कि हाँ, गैस चाहे कोई भी हो, हाइड्रोजन की जगह नाइट्रोजन कर दो, ऑक्सीजन कर दो, 280 केल्विन पर सेम हो जाएगी।
टेम्परेचर सेम होना चाहिए तो काइनेटिक एनर्जी अपने आप सेम होगी, गैस कोई भी हो। हम्म हम्म हम्म
तो आपको ओनली क्या देखना था यार, टेम्परेचर देखना, 280 केल्विन।
ठीक है, ठीक है, हाँ
दो क्वेश्चन अपने और भी है, नेक्स्ट देख लेते हैं।
ओके, 21।
क्वेश्चन नंबर 21, ये 8.3 litre cylinder contains 128 gram oxygen at 27 degree Celsius.
हम्म,
What mass of oxygen gas must be released to reduce the pressure to 6 bar? यानी आपको प्रेशर 6 बार तक लेके आना है, कितनी ऑक्सीजन गैस को उस कंटेनर से, हाँ बिल्कुल।
बाहर करना पड़ेगा, मोल्स चेंज हो रहे हैं बेसिकली, ठीक है।
तो ये स्टार्टिंग में अपन देख लेते हैं कि मोल कितने हैं, तो ये डिवाइड कर देते हैं 32 से, तो ये 4 आएँगे,
हम्म, तो ये तो मोल डिवाइड करूंगा तो 4 मोल आ गए अपने पास, ठीक है, ठीक है।
बिल्कुल 4 आगे। तो यहां से P बता दो,
तो P बता देते तो P V 8.3 is equal to N R की वैल्यू हो गई 0.0821 और टेम्परेचर जो है वो हमारे पास हो गया कितना, 300 डिग्री सेंटीग्रेड।
तो P बिल्कुल हम्म। ये जो P आएगा ना यहां से, ये एटीएम में आएगा और आपको बार में कन्वर्ट करना होगा, तो पहले एटीएम में प्रेशर देख लो यहां से,
हम्म, बिल्कुल। तो P is equal to, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये अपने पास आएगा 11.86,
ये यूनिट आएगी एटीएम,
ये एटीएम में अपने पास आया है, ठीक है।
बिल्कुल। बट अपने को जो फाइनल P दिया है ना वो बार में दिया है, तो आपको कन्वर्ट करना होगा कि 1 एटीएम जो होता है ना, 1 एटीएम इज इक्वल टू ये है 1.01325 इंटू टेन की पावर 5 पास्कल, ठीक है।
हम्म, हम्म, ओके,
और 1 बार इज इक्वल टू ये है 10 की पावर 5 पास्कल।
ten to the power 5 पास्कल, तो इसका मतलब
इसका मतलब 1 एटीएम इज इक्वल टू ये 1.01325 बार, तो 1 बार इज इक्वल टू ये आ जाएगा अराउंड 0.987 एटीएम।
हम्म, ओके, तो इसको जो है पॉइंट नाइन एट, अ, सेवन से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा।
डिवाइड कर
तो अगर मैं इसको पॉइंट नाइन एट सेवन से डिवाइड कर दूंगा तो ये ऑलमोस्ट आ जाएगा 12 एटीएम बार, क्योंकि एटीएम को बार में हमने कन्वर्ट कर दिया है, तो 12 बार, ठीक है सर।
तो ये 12 के अराउंड आ जाएगा, 12 बार बार बार, बिल्कुल बिल्कुल बार। ये P आ गया 12 बार। अब आपको 6 बार करना है, यानी P को हाफ करना है, हाफ करना है इसका मतलब हाफ मोल को क्या करना होगा, बिल्कुल बिल्कुल वो भी हाफ रह जाएगा।
हाँ, हाफ करना है, ठीक है। मोल भी आधे होने चाहिए, मोल भी आधे आधे हो जाएंगे तो मास जो है वो, वो भी हाफ रह जाएगा,
हाफ मास का क्या करना होगा, एक्सक्लूजन करना होगा।
ठीक है।
इसका मतलब 128 ग्राम में से हाफ जो मास है यानी 64 ग्राम, ये एक्सक्लूडेड करना होगा आपको, एक्सक्लूड करना होगा, तो ये, ये आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है।
हम्म, 64 वो बाहर निकालना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा, ओके, ठीक है। हम्म, हम्म,
P को हाफ करना है, इसके लिए मोल को हाफ करना होगा, मोल को हाफ करना है मतलब मास को हाफ करना होगा, ठीक है।
ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन,
नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है ये 22, a 10 centimetre column of air, ये जो 10 सेंटीमीटर एयर का कॉलम है is trapped by a column of mercury, ये 4 सेंटीमीटर मर्करी का कॉलम है उससे ट्रेप कर रखा है, long in a capillary tube of uniform
हम्म, ठीक है। हम्म, bore
bore when the tube is held horizontally at 1 ATM, जैसे रख रखा है।
अभी ऐसा रखा है तो इसका प्रेशर आपको दे रखा है 1 ATM,
Length of the air column when the tube is held vertically with the open end up, यानी इसको अगर ऐसे कर दो उस कंडीशन में ये जो लेंथ है, length of the air column, ये कितनी हो जाएगी?
इसको ऐसे कर दिया, हम्म हम्म।
तो ये ऑब्वियसली डिक्रीज होगी,
ये वाली लेंथ कितनी हो जाए? बिल्कुल, क्योंकि जैसे इसको करेंगे तो मरकरी किधर आएगा, नीचे आएगा, मरकरी का प्रेशर भी लगेगा।
बिल्कुल उसका भी प्रेशर अप्लाई होगा।
हम्म।
तो इस कंडीशन में अप्लाई कर दो PV is equal to constant.
तो ये अभी अपने पास ऐसा है कि ये तो चार का चार ही रहेगा, क्योंकि इसकी तो मरकरी कॉलम की तो हाइट चेंज होगी नहीं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल एक्स कर दो, बिल्कुल हाँ
इसको सर मैं टेन माइनस एक्स कर लेता हूँ, ठीक है। और अभी हम ये मान के चलते हैं इसमें बेसिकली कि जब इसको हम सीधा करेंगे तो टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है।
बिल्कुल
तो इस केस में P1 V1 मान लिया मैंने, pressure P1 volume V1, और यहां पर P2 V2 मान लेता हूं, ठीक है, area into length, ठीक है,
is equal to P two V two कर दो, और वी टू को एरिया इनटू वो कर दो, area into length, area same है इसका मतलब आप P one L one is equal to P two L two कर दो,
ठीक है। तो मैं P1 L1 is equal to P2 L2 करता हूं, ठीक है सर,
is equal to P two L two. तो पी वन आपका हो गया वन एटीएम यानी सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर
ठीक है सर। 76 P1 हो गया, L1 10 हो गया, इज इक्वल टू P2 जो है, अब यहां पर मेरे को चेक करना पड़ेगा,
हम्म इंटू, हाँ बिल्कुल फोर एक्स्ट्रा हो जाएगा वन एटीएम के अलावा उस पर फोर सेंटीमीटर यानी कि ये आपका एटी हो जाएगा यार, बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है, ये 80 हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही इसको सीधा करेंगे तो पहले तो 1 एटीएम ही लग रहा था इधर से, अब 1 एटीएम प्लस 4 इसका, ठीक है, तो 80 इंटू टेन माइनस एक्स, ठीक है सर।
बिल्कुल डीएम प्लस ये फोर सेंटीमीटर और बिल्कुल एक्स, या फिर आपको लेंथ ही बतानी है तो उसको एल टू ही ले लो डायरेक्टली, टेन माइनस एक्स लिखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि लेंथ ही पूछी है आपसे कि सेकेंड केस में एयर कॉलम की लेंथ क्या होगी।
हम्म, पूरा एल टू ले लेते हैं बिल्कुल, अगर हाँ ठीक है, अगर ये पूछता कि ये पूछता कि कितना डिस्प्लेस होगा तो एक्स निकालना पड़ता, तो ये एल टू हो गया, ठीक है,
हाँ हाँ तो तो बिल्कुल एक्स, नहीं तो कोई जरूरी नहीं। एल टू इज इक्वल टू ये आ जाएगा nine point five centimetre,
L two equal to nine point five, ठीक है, तो option number first is correct, ठीक।
five centimetre, बिल्कुल ठीक, correct, बिल्कुल ठीक है।
तो ये था आज का हमारा guruneeti का गैसियस एपिसोड, Gaseous State का एपिसोड। आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, इसके अलावा वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।